इतिहास में सीरियल किलिंग की घटनाएं काफ़ी पुरानी हैं। सीरियल किलर ठग बहराम से लेकर निठारी के नरपिशाच सुरेंद्र कोहली तक अनेक नाम हमारे सामने हैं। Truth Saga ऐसी ही घटनाओं पर एक सीरीज पेश कर रहा है। इस कड़ी में आज पेश है कुख्यात सीरियल किलर दरबार सिंह, जो मासूम बच्चों का शोषण करने के बाद गला काट कर मार देता था। ऋतुपम की पाँच साल की बेटी लक्ष्मी पंद्रह अगस्त दो हज़ार चार को लापता हो गई। बाद में उसकी मौत की पुष्टि हुई। मॉडल टाउन जलंधर में रहने वाला गोपाल का छः साल का बेटा सतीश अट्ठारह अप्रैल दो हज़ार चार को लापता हो गया था और बाद में उसकी मौत की पुष्टि हो गई थी। सतीश की दस साल की बहन गुड़िया को भी प्रताड़ित किया गया था। अवतार नगर जलंधर निवासी मकसूद की दस वर्षीय बेटी बाईस अगस्त दो हज़ार चार को लापता हो गई थी और बाद में मृत पाई गई। चौबीस अगस्त दो हज़ार चार को उमेश शास्त्री का पाँच साल का बेटा संजू कुमार लापता हो गया और फिर कभी नहीं लौटा। छह अगस्त दो हज़ार चार को पूना राम की सात साल की बेटी पूनम घर से लापता हो गई और बाद में उसकी मौत की पुष्टि हुई। चौबीस अगस्त दो हज़ार चार को नर बहादुर के बेटे राजेश और बेटी गीता का अपहरण कर लिया गया। कातिल ने उसे भी अपना शिकार बनाया था। लालू प्रसाद नाम के चार साल के बच्चे की भी मौत की पुष्टि हुई। अट्ठारह अप्रैल को गोविंद नाम के शख्स की दो बेटियां दीक्षा और आशा का अपहरण कर लिया गया। किलर ने दीक्षा सिंह को मार दिया, लेकिन आशा वहां से भागने में सफल हो गई। नौ साल की रानी और निशु का बाईस अक्टूबर को अपहरण कर लिया गया था। इसमें से उसने रानी को मार डाला, जबकि निशु बचकर भागने में कामयाब रही। इसके बाद मुमताज़ नाम की लड़की भी इस किलर से बचने में कामयाब रही। जी टी बी नगर में रहने वाला अखिलेश का आठ साल का बेटा शंकर भी इसके चंगुल से छूटने में कामयाब रहा। कुछ ही दिन बाद पाँच साल के अमृत और उसकी बहन कारू का अपहरण कर लिया गया और फिर उन दोनों को मार डाला गया। उनतीस अक्टूबर दो हज़ार चार को शास्त्री नगर में रहने वाला मोहम्मद अजीज़ की चार साल की बेटी रवीना लापता हो गई। बाद में उसकी हत्या की पुष्टि हुई। ये तो सिर्फ वो कुछ हत्याएं थी जिनका हम वर्णन कर पा रहे हैं। ऐसी ना जाने कितनी हत्याएं इस किलर ने की थी। ये सब एक शख्स ने किया था जिसे लोग इसके नाम से नहीं बल्कि बेबी किलर के नाम से जानते हैं। पंजाब के अमृतसर में रहने वाला दरबार सिंह, जिसे लोग नाम से नहीं बल्कि बेबी किलर के नाम से जानते हैं। दरबार सिंह अमृतसर में उन्नीस सौ बावन में पैदा हुआ। दिखने में पतला और लंबा दरबार सिंह साल उन्नीस सौ पचहत्तर में पठानकोट के वायु स्टेशन का एक अधिकारी था। दरबार सिंह पर नौकरी के दौरान एक मेजर के परिवार पर हथगोला फेंकने का आरोप लगा था। हालांकि इस मामले में उसे बरी कर दिया गया, लेकिन तब किसी ने नहीं सोचा होगा कि सेना में सेवानिवृत्त सिपाही दरबार सिंह हैवान हो सकता है। उसने कई निर्दोष और मासूमों की जान ले ली थी। दरबार सिंह जिस इलाके में रहता था वहाँ के लोग उसे देखकर कांप जाते थे। दरबार सिंह के सनक ने ही उसे सेना से बाहर का रास्ता दिखाया। उसने पठानकोट में तैनात एक वरिष्ठ अधिकारी पर हमला कर दिया था। दरबार सिंह पर करीब सत्रह बच्चों की बेरहमी से हत्या करने का आरोप था।
वह प्रवासी मजदूरों के बच्चों को निशाना बनाता था। इतना ही नहीं, उसने क्रूरता की हदें पार करते हुए कई मासूम बच्चियों के साथ रेप भी किया। अदालत ने उसे एक प्रवासी मजदूर की बेटी के साथ दुष्कर्म करने और उसकी हत्या करने के जुर्म में तीस साल कैद की सज़ा सुनाई थी। अच्छे आचरण के कारण दो हज़ार तीन में उसे दस साल बाद ही रिहा कर दिया। जेल से रिहा होने के बाद दरबार सिंह को यह विचार आया कि उसके जीवन के महत्वपूर्ण कई वर्ष मजदूरों के कारण बर्बाद हो गए, इसलिए उसने प्रवासी मजदूरों से बदला लेने का फैसला किया और इस जुनून में वो हैवान बन गया। उसके अंदर छिपी बुराई एक बार फिर से जाग गई और उसने फिर से क्रूरता करना शुरू कर दिया। दरबार सिंह खुद तीन बच्चों का पिता था, लेकिन उसकी पत्नी ने उसकी घिनौनी हरकतों से तंग आकर उसे घर से निकाल दिया था। उसने police के सामने कबूल किया कि उसने सत्रह बच्चों में से अधिकांश के साथ बलात्कार और छेड़खानी की थी। उसने शवों को रैया खडूर साहिब रोड पर पुल के पास दफना दिया था। कपूरथला में चंद महीनों में एक के बाद एक करीब तेईस बच्चे लापता हो गए, जिसमें से छह तो police ने बरामद कर लिए। इन सभी की उम्र दस साल से कम थी। दरबार सिंह ने सत्रह बच्चों की हत्या करना कबूल किया था। हालांकि police को यह भी संदेह था कि उसने कई और पीड़ितों के नामों का खुलासा नहीं किया है। दरबार सिंह हमेशा बच्चों को मिठाई, समोसे और पटाखों का लालच देकर लुभाता था। वह सुबह दस बजे से लेकर दोपहर साढ़े बारह बजे के बीच ही बच्चों को पकड़ लेता था, क्योंकि इस समय ज़्यादातर मजदूर अपने काम पर गए हुए होते हैं और उनके बच्चे अकेले रहते थे। साल दो हज़ार आठ में उसे मौत की सज़ा सुनाई गई। हालांकि बाद में इसे आजीवन कारावास में बदल दिया गया। सीरियल किलर दरबार सिंह की पचहत्तर साल की उम्र में सरकारी राजिंदर अस्पताल में मृत्यु हो गई। उसके परिवार ने उसका शव लेने से भी इनकार कर दिया था।
अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और ऐसी वीडियोस के लिए अगर आपका कोई सुझाव है तो हमें ईमेल करें डिस्क्रिप्शन में दिए गए ईमेल पर। धन्यवाद।